डियर फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर pawanbasniwal आपका स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, आज एक अपन नई चीज़ लेके आए हैं, वो है questions that is from pharmaceutical inorganic chemistry के क्वेश्चंस हैं और वो भी बेस्ड होंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे pharmacist exam के लिए और DCO के exam के लिए, druginspector के exam के लिए। और जो मैं क्वेश्चंस बताने वाला हूँ हिंदी और English में एक्सप्लेनेशन के हिसाब से बताऊँगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। और आगे देखने के लिए पहला क्वेश्चन लेते हैं। देखना फ्रेंड्स, देखना पहला है एब्सेंस ऑफ, फर्स्ट क्वेश्चन है friends, absence of hydrochloric acid in stomach. Friends, absence of means देखना ये तो स्टमक है, स्टमक में यदि HCl सिक्रेट होता है, HCl सिक्रेट होता है तो uh, यदि HCl की प्रेजेंस है तो उसको हम बोलते हैं क्लोरहाइड्रिया। ओके, और यदि यहाँ पे एक्सेस अमाउंट होगा HCl का तो HCl क्या करेगा, इस स्टमक की मेम्ब्रेन या म्यूकोसा को डाइजेस्ट करेगा, मींस वहाँ पे अल्सर प्रोड्यूस करेगा और हार्ट बर्न होगा। तो एक्सेस HCl से क्या होगा फ्रेंड्स, एसिडिटी होगा। और यदि यहाँ पे हेलिकोबैक्टर पाइलोरी एक बैक्टीरिया होता है, यदि वो और हो जाए तो यहाँ पे एक्सेस HCl की वजह से और हेलिकोबैक्टर पाइलोरी से जो अल्सर प्रोड्यूस होता है हम उसको पेप्टिक अल्सर बोलते हैं। और यदि यहाँ पे जो HCl सिक्रेट हो रहा है, HCl का काम क्या है फ्रेंड्स, जो फूड मटेरियल होता है, फूड मटेरियल को क्या होता है, यूनिफॉर्म फॉर्म में लेके आता है, यूनिफॉर्म फॉर्म में लेके आता है ताकि उसको एंजाइम्स उस पर काम कर सके, ठीक है, मींस एंजाइम का एक्शन हो सके। क्लियर। तो यहाँ पे यदि HCl नहीं होगा तो फूड का डाइजेशन नहीं होगा, ठीक है, फूड का डाइजेशन नहीं होगा और उस कंडीशन में एब्सेंस होगा, उस कंडीशन को हम बोलते हैं एक्लोरहाइड्रिया। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर क्या हुआ, एब्सेंस ऑफ हाइड्रोक्लोरिक एसिड की बात कर रहे हैं अपन, तो इसका आंसर क्या हो गया, एक्लोरहाइड्रिया। ये है आपका answer B, that is achlorhydria. Come to the next question, which is true for slightly soluble compound as per IP, volume of solvent for dissolving one part of solute. Friends, IP एक पर्टिकुलर स्टैंडर्ड्स देता है जिसके अकॉर्डिंग एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट होगा तभी वो सॉल्युबल होगा, या अलग-अलग टर्मिनोलॉजी होगी। वो किस तरह से होगा फ्रेंड्स, देखना यहाँ पे वेरी सोल्यूबल के लिए होगा लेस देन वन पार्ट। यदि फ्रीली सोल्यूबल की बात करेंगे तो वन टू टेन पार्ट्स होंगे। यदि स्लाइटली सोल्यूबल होगा तो टेन टू थर्टी पार्ट्स होंगे, और यदि स्पैरिंगली सोल्यूबल होगा तो थर्टी टू हंड्रेड पार्ट्स होंगे। यदि स्लाइटली सोल्यूबल होगा तो हंड्रेड टू थाउजेंड पार्ट्स होंगे, और यदि टेन थाउजेंड सॉरी और यदि थाउजेंड से टेन थाउजेंड पार्ट्स होंगे तो उसको बोलेंगे very slightly soluble, and more than ten thousand होगा that is practically insoluble. तो फ्रेंड्स हमारा यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, स्लाइटली सोल्यूबल है, तो जैसे टेन टू थर्टी पार्ट्स होगा तो वो हमारा क्या हो गया, सोल्यूबल पार्ट हो गया। थर्टी टू हंड्रेड क्या हो गया, that is sparingly soluble हो गया। हंड्रेड टू थाउजेंड क्या हो गया, that is slightly soluble हो गया। और D that is one to ten part हो गया, that is our freely soluble. इस तरह से हमारा जो आंसर हुआ है वो कौन सा हो गया, C answer, that is our C answer. Okay, तो ये फ्रेंड्स आप लोग सभी की सभी टर्मिनोलॉजी याद कर लेना, इसमें से हर बार क्वेश्चन आता है सॉल्युबिलिटी से रिलेटेड, तो आपको ये याद जरूर कर लेना। जनरली जो क्वेश्चन आता है यहाँ पे और जो है वो आता है स्लाइटली सोल्यूबल और स्पेरिंगली सोल्यूबल पे जनरली स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। तो sparingly soluble ten thirty to hundred की बात करते हैं और स्लाइटली सोल्यूबल की बात करेंगे तो थाउजेंड हंड्रेड से थाउजेंड पार्ट्स की बात करेंगे। Okay, come to the next. As per IP same condition है फ्रेंड्स, देखिएगा as per IP Indian pharmacopoeia storage condition of cool. Cool का मतलब क्या होता है, इसमें भी अगेन आईपी ने अलग अलग टेम्परेचर कंडीशन दी है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखना कोल्ड कंडीशन दे रखा है, कोल्ड का मतलब रेफ्रिजरेटर और टेम्परेचर कितना होता है, दो से आठ डिग्री टेम्परेचर होता है। और कूल की बात करेंगे अपन तो यहाँ पे आठ डिग्री से लेके पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड होगा, वो कूल कंडीशन होगा। रूम टेम्परेचर कब की बात कर रहे हैं, that is a working area, जो भी आपका वर्किंग एरिया टेम्परेचर होगा वो रूम टेम्परेचर कहलाता है। फ्रेंड्स यदि थर्टी टू फोर्टी डिग्री के बीच में टेम्परेचर होगा उस कंडीशन को हम वार्म टेम्परेचर कहते हैं, और कोई सा भी चालीस डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर होगा हम उसको एक्सेसिव हीट कहेंगे। तो यहाँ पे देखना हमारा पहला कंडीशन टेम्परेचर आठ से अ, कौन सा हो गया, वो कोल्ड हो गया, और इस तरह से आठ से दस पच्चीस के बीच में वो कूल हो गया, और यहाँ पे वर्किंग एरिया हो गया वो रूम टेम्परेचर हो गया, और यहाँ पे तीस से चालीस के बीच में हो गया वो क्या हो गया, वार्म कंडीशन हो गया। तो हमारा जो क्वेश्चन है यहाँ पे कूल कंडीशन है, तो इस तरह से आंसर हमारा बी हो गया, that is eight degree to twenty five degree centigrade. Friends ये ज़्यादातर स्टूडेंट्स का गलत होता है, इसलिए इसको ध्यान से रख लेना। आठ से पच्चीस डिग्री टेम्परेचर को हम क्या कहते हैं, कूल टेम्परेचर बोलते हैं as per Indian pharmacopoeia. Okay, come to the next, that is.
For acid base definition which concept is given. Friends बहुत सारे कंसेप्ट है जिसमें आर्हेनियस कंसेप्ट क्या बोलता है, आर्हेनियस कंसेप्ट होता है ऐसा कंपाउंड जो H प्लस आयन देगा उसको हम एसिड बोलते हैं, और ये जो OH माइनस आयन देगा हम उसको बेस बोलते हैं। ये बेसिकली कब, कब की बात है, जब एक्वस कंडीशन होगा, ठीक है, एक्वस कंडीशन होगा। एक्वस में भी जब आयोनाइज होंगे, इसका मतलब इसको, इस थ्योरी को हम क्या बोलते हैं, theory of ionization. Okay, theory of ionization, clear. ये तो हो गया आर्हेनियस कंसेप्ट। दूसरा आता है हमारा Bronsted Lowry concept. Bronsted Lowry concept क्या होता है, जो H plus ion, H plus ion को ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने क्या बोला है, उसको बोला है प्रोटोन। ओके, जो प्रोटोन डोनर होता है उसको उन्होंने बोला एसिड, और जो प्रोटोन एक्सेप्टर होता है उसको बोला है उन्होंने बेस। ओके, तो ये, अ, अ, इसमें आता है conjugate acid and conjugate base, that is given by Bronsted Lowry concept. Okay, come to the Lewis acid base concept. Lewis acid base concept में क्या है, यहाँ पे इन्होंने इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का कंसेप्ट दिया है। इलेक्ट्रॉन को हम ई माइनस से डिनोट कर रहे हैं। यदि इलेक्ट्रॉन यहाँ पे डोनर होगा, इलेक्ट्रॉन डोनर होगा उसको हम बेस बोलते हैं, और सिमिलरली यदि इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होगा तो यहाँ पे, अ, इसको बोलते हैं अपन एसिड। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये, यहाँ पे तीनों अं-, अ, कंसेप्ट, अ, जो है उस तीनों कंसेप्ट एसिड बेस की डेफिनेशन को बताते हैं। इस तरह से हमारा आंसर क्या हो गया, डी आंसर हो गया, that is our D answer. Okay, come to the next, which is hard acid. Friends ये हार्ड एसिड क्या होता है, हार्ड एसिड की डेफिनेशन क्या होता है, एनी आयन ऑन आयन और मॉइटी या स्पीसीज की बात कहेंगे, यहाँ पे स्पीसीज की बात कहेंगे। स्पीसीज में देखिएगा, यहाँ पे देखना फ्रेंड्स, विच, uh, स्मॉल साइज, जिसकी साइज स्मॉल हो और हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हो। ओके, हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हो। हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का फ्रेंड्स का मतलब क्या है, tendency, tendency to pull the electron. Okay, to pull the electron. तो फ्रेंड्स जिस पे जितनी ज़्यादा स्मॉल साइज होगी और पॉजिटिव चार्ज होगा उस, उसमें वैसे ही इलेक्ट्रॉन खींचने की पावर ज़्यादा होगी, तो उसको अपन हार्ड एसिड बोलते हैं। जैसा कि अपन ने लेविस एसिड की बात कही थी, लेविस एसिड में क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है।
इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जितना ज़्यादा खींचेगा उसको उतना ही एसिड बोलेंगे और वो हार्ड एसिड कहलाएगा। ओके, तो यहाँ पे फ्रेंड देखना, यहाँ पे अपन देखते हैं, अ, आयरन, कॉपर, जिंक, ये सारे के सारे, हालांकि इन पे प्लस, प्लस टू चार्ज है, लेकिन ये डी ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं। ओके, सिमिलरली कॉपर, आ, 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 सिल्वर और मरकरी, अगेन ये these are the D block element. ठीक है, और यहाँ पे, आ, आयोडाइड, साइनाइड, सल, S O two, O three and bromide, ये किस, किस तरह से हैं, इन पे नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है तो इ-, ये instead of electron, um, pulling effect they tend to, able to, या इसको यूं कहेंगे कि ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की कैपेबिलिटी रखेंगे। तो फ्रेंड्स ये आंसर नहीं हुआ। और यदि अपन इसकी बात करें तो ये वाला क्या कंडीशन कहलाता है फ्रेंड्स, ये है हमारे एस ब्लॉक के। एस ब्लॉक की साइज आपने देखा होगा बहुत स्मॉल साइज होती है। आफ्टर, अ, कब, जब इलेक्ट्रॉन ये डोनेट कर देते हैं, ठीक है, तो इनकी स्मॉल साइज हो गई, स्मॉल साइज हो गई, और जैसा कि इलेक्ट्रॉन दे दिया तो इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है क्योंकि इनकी, अ, इलेक्ट्रॉन डोनेट कर चुके हैं। इस तरह से फ्रेंड्स इनका आंसर हो गया हमारा इस कंडीशन में, that is hard acid, A answer होगा, ये हमारा आंसर ए हो गया। Okay, come to the next, that is buffer capacity क्या होती है friends. Buffer capacity is defined as, buffer capacity क्या होता है, बेसिकली थाउजेंड एम एल, कोई बफर है, ओके, इसको समझना बहुत इजी है। थाउजेंड एम एल बफर है, उसमें यदि, अ, अ, क्या करेंगे, पीएच चेंज करना है, पीएच चेंज करना by one unit, pH change, okay, by one unit, एक यूनिट की पीएच चेंज करते हैं on addition of, uh, on addition, addition of, uh, strong acid और बेस, स्ट्रॉन्ग एसिड और बेस को, अ, ऐड करते हैं और उसका पीएच वन यूनिट चेंज हो जाए तो उसके कितने मोल यूज होते हैं, how much mole, how much moles are used, that is known as buffer capacity. Okay, buffer capacity. तो फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान देना, हमारा क्या मतलब हो गया यहाँ पे, सबसे पहले तो, अ, आंसर कौन सा होगा जिसमें थाउजेंड एम एल होगा, तो एक तो थाउजेंड एम एल ये है, दूसरा थाउजेंड एम एल ये है, तो ये दो आंसर तो हमारे नहीं हो सकते। अब बात करते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग या बेस होगा तभी पीएच चेंज होगा, क्योंकि वीक एसिड और वीक बेस के एडिशन से बफर का पीएच चेंज नहीं होता।
यहाँ वीक एसिड और बेस है तो ये भी आंसर नहीं हुआ। इस तरह से यहाँ पे देखना मोल्स ऑफ स्ट्रॉन्ग एसिड और base required to change the pH of 1000 ml buffer solution by 1 unit. This is the definition of, uh, buffer capacity. कई बार क्वेश्चन आया हुआ है फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा जो आंसर हुआ आंसर ए हो गया। Okay, come to the next, that is a solution, that is question number 7. A solution containing percentage कितना आएगा यहाँ पे of boric acid is isotonic with body fluids. Friends बताएं आप क्वेश्चन का आंसर यदि क्या है। यदि मैं बात करता हूँ NaCl की, ओके, NaCl की बात कर रहा हूँ, मीन सोडियम क्लोराइड की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे सोडियम क्लोराइड होगा तो फ्रेंड्स यहाँ पे वो होगा हमारा 0.9% वेट बाय वॉल्यूम। यदि मैं बोरिक एसिड की बात करता हूँ फ्रेंड्स, बोरिक एसिड की बात करता हूँ तो that is 1.9% weight by volume होगा, that is isotonic. इन दोनों की बात करेंगे that is isotonic, अ, होगा बॉडी फ्लूइड्स के साथ में। तो यहाँ पे अपन बोरिक एसिड की बात कर रहे हैं तो बोरिक एसिड हो तो आंसर हमारा बी होगा 1.9%, that is answer B. Okay, come to the next, that is borate buffers. Friends borates buffers are suitable except borate buffer एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये आपका फार्मास्यूटिक्स और बहुत जगह काम क्वेश्चन आता है। देखना जब भी अपन फॉस्फेट बफर की बात करें, फॉस्फेट बफर की बात करें तो, उम, फॉस्फेट बफर जनरली क्या होता है, पेरेंट्रल्स में यूज होता है। ओके, पेरेंट्रल सॉल्यूशन में या पेरेंट्रल्स में यूज होता है, मींस किसकी बात कर रहे हैं, इंजेक्टेबल्स, ठीक है, इंजेक्टेबल्स की बात कर रहे हैं नाउ। और यदि जब मैं बोरेट बफर को यूज करता हूं, बोरेट बफर को फ्रेंड्स याद रखिएगा, it is never used for parenterals, ठीक है, पेरेंट्रल्स में इसको यूज कभी भी नहीं किया जाता है। बोरेट बफर को ऑफ्थाल्मिक पर्पज के लिए यूज किया जाता है, एक्सटर्नल प्रिपरेशन के लिए यूज किया जाता है, नेजल प्रिपरेशन के लिए यूज किया जाता है, इन सभी के लिए। तो फ्रेंड्स देखना, बोरेट बफर ऑफ्थाल्मिक प्रिपरेशन के लिए, एक्सटर्नल प्रिपरेशन के लिए, नेजल प्रिपरेशन, तो पेरेंट्रल, अ, सॉल्यूशंस के लिए कभी भी यूज नहीं करेंगे। इस तरह से आंसर हमारा हो गया डी। ओके, तो याद रखना फॉस्फेट बफर को अपन पेरेंट्रल के लिए यूज करते हैं, बोरेट बफर को अपन यूज नहीं करते पेरेंट्रल सॉल्यूशन के लिए। ओके, ये आंसर होगा, हो गया हमारा D. Okay, come to the next, which is not antioxidant. Friends antioxidant का जब क्लासिफिकेशन देखते हैं तो हाइपोफॉस्फोरस एसिड एंटीऑक्सीडेंट होता है, सल्फर डाइऑक्साइड एंटीऑक्सीडेंट होता है, सोडियम सल्फाइड एंटीऑक्सीडेंट होता है, लेकिन सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट इसको बोलते हैं रोसेल सॉल्ट, ठीक है, रोसेल सॉल्ट बोलते हैं। रोसेल सॉल्ट बेसिकली किस कैटेगरी में आता है, इसको अपन ने सैलाइन कैथार्टिक की कैटेगरी में पढ़ा था। सैलाइन कैथार्टिक, इसका मतलब हमारा आंसर क्या हो गया, एंटीऑक्सीडेंट कौन सा नहीं है, सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट, तो हमारा आंसर हो गया फ्रेंड्स डी। क्लियर है। बाकी के सारे सल्फर डाइऑक्साइड, हाइपोफॉस्फोरस एसिड और सोडियम बाइसल्फाइड, दोनों तीनों के तीनों एंटीऑक्सीडेंट है। सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट एंटीऑक्सीडेंट नहीं है, ये सैलाइन कैथार्टिक की कैटेगरी में आता है। Okay, come to the next. Now friends देखिएगा, nitrogen gas supplied cylinders are painted as. Friends देखना, यदि अपने घर की बात करें तो घर में एलपीजी सिलेंडर होता है, एलपीजी का कलर आपने देखा होगा रेड कलर होता है। तो रेड इसी तरह से जितने भी गैस से रिलेटेड है वो सारे के सारे एक पर्टिकुलर कलर का होता है। उस कलर में बात करें तो नाइट्रोजन फ्रेंड्स देखना इस तरह का होता है। यदि मैं बात करता हूँ ऑक्सीजन की तो ऑक्सीजन इस तरह से होता है। यदि मैं कार्बन डाइऑक्साइड बात करता हूँ तो कार्बन डाइऑक्साइड ये वाला है। यदि मैं नाइट्रस ऑक्साइड की बात करता हूँ तो बीस नाइट्रस ऑक्साइड का मतलब क्या हो गया, लाफिंग गैस। और यदि मैं एलपीजी की बात करता हूँ तो ये वाला। फ्रेंड्स देखिएगा यहाँ पे इस पार्ट को हम बोलते हैं shoulders, okay, shoulders and neck, neck, ठीक है। और ये वाला जो बाकी बात पार्ट है वो पूरी बॉडी की बात कर रहे हैं, तो ये सभी के लिए लागू होगा। तो ये शोल्डर्स और नेक नाइट्रोजन का क्या हो गया, ब्लैक, और जो बाकी बॉडी होगी वो किस तरह होगी, ग्रे कलर की। सिमिलरली मैं ऑक्सीजन की बात करता हूँ तो इसकी जो जस्ट अपोजिट टाइप का हो गया, ऊपर जो शोल्डर एंड नेक है वो वाइट है और नीचे का पार्ट जो है वो, या बॉडी कहूँगा मैं, वो ब्लैक कलर का है। कार्बन डाइऑक्साइड पूरा का पूरा कंप्लीटली ग्रे कलर का होता है और नाइट्रस ऑक्साइड की बात करता है तो कंप्लीटली क्या होता है, ब्लू कलर का होता है। मैं एलपीजी सिलेंडर की बात करता हूं तो कंप्लीटली रेड कलर का होता है। तो फ्रेंड्स ये सारे के सारे याद कर लेना, क्यों ये सारे के सारे आपके exam में कोई सा भी क्वेश्चन पूछा सकता है। एलपीजी अपने सिलेबस में नहीं है, ये मैंने सिंपल सा आपको कंपेरिजन के लिए बताया है। तो देखना यहाँ पे अपन नाइट्रोजन की बात कर रहे हैं तो देखिएगा कौन सा क्यों आंसर होगा हमारा, जो नेक और शोल्डर तो ब्लैक हो गया, क्लियर, और बाकी ग्रे हो गया, तो ग्रे विद क्या हो गया, ब्लैक और नेक एंड शोल्डर। इस तरह से फ्रेंड्स आंसर क्या हो गया हमारा, सी। क्लियर है, ये सी आंसर हो गया। क्या देखिएगा ग्रे है, ओके ग्रे है, और black on the neck and shoulders, ये ब्लैक कलर आ गया। क्लियर है, ये हो गया हमारा नाइट्रोजन के लिए। ऑक्सीजन का याद रखना, कार्बन डाइऑक्साइड का याद रखना, नाइट्रस ऑक्साइड है जिसको अपन क्या बोलते हैं, लाफिंग गैस बोलते हैं, ठीक है, लाफिंग गैस बोलते हैं। क्लियर, लाफिंग गैस याद रखिएगा। Come to the next, which one is the not dental product. Friends बहुत कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, डेंटल प्रोडक्ट डाई कैल्शियम फॉस्फेट तो क्या होगा, बहुत सारा डेंटिफ्राइसेज की या एब्रेसिव के तौर पे यूज होता है। आप अपने टूथपेस्ट में देखना ये कंपोनेंट जरूर मिलेगा आपको। सोडियम फ्लोराइड होता है, जनरली फ्लोराइड जो काम लेते हैं वो इनेमल, जो इनेमल होता है हमारा दांतों के ऊपर, उसको स्ट्रोंग करने के काम में लिया जाता है। ओके, उसको स्ट्रोंग करने के काम में लिया जाता है। और मीन्स और जनरली वो सोडियम एन ए एफ के तौर पे ही यूज लिया जाता है। जिंक क्लोराइड अगेन क्या होता है, डेंटल प्रोडक्ट होता है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे लिथियम फ्लोराइड है, फ्लोराइड को हम लिथियम के साथ में कभी भी यूज नहीं करते हैं as a dental product. Fluoride को जब भी यूज करते हैं अपन सोडियम के साथ यूज करते हैं, ना कि लिथियम फ्लोराइड के साथ में। इस तरह से हमारा जो आंसर हो गया वो आंसर क्या हो गया, lithium fluoride, that is answer C. Clear है। Come to the next, which is the true for the nitrogen. Friend देखना, नाइट्रोजन जैसे हमारे एनवायरनमेंट में लगभग लगभग कितना 79% होता है हमारा नाइट्रोजन एनवायरनमेंट में, तो मीन्स इसका मतलब इनर्ट गैस हो गया फ्रेंड्स। और used in cryogenic surgery. Friends cryogenic surgery क्या होता है देखना, यहाँ पे इसको समझना। ये तो इस सिलेंडर में क्या है, नाइट्रोजन गैस भरा है, ओके, और नाइट्रोजन गैस भरा है और that is किस फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में है। क्लियर। यहाँ पे यदि हमें किसी एक पर्टिकुलर एरिया पे एक सर्जरी करनी है, इस चीज़ को हमें हटाना है, तो क्या करेंगे, हम इसको स्प्रे करेंगे और स्प्रे भी बहुत तेज़ी से स्प्रे करेंगे और वो इतनी तेज़ से स्प्रे होगा कि जो ये वाला एरिया है जिसको हमें हटाना है तो वो क्या करता है, because of liquid condition और बहुत तेज़ जाएगा स्प्रे, क्योंकि गैस कंडीशन में बाहर निकलेगा, तब क्या होगा, इस पर्टिकुलर एरिया को पूरा का पूरा ऐसा का ऐसा हटा देगा जैसे हमने चाकू से इसको हटाया हो या सर्जरी की हो। तो जो लिक्विड, लिक्विड नाइट्रोजन से जो नाइट्रोजन होता है, लिक्विड नाइट्रोजन से हम जो सर्जरी करते हैं उसको हम क्रायोजेनिक सर्जरी बोलते हैं। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, what is the cryogenic surgery, okay. और दूसरा आता है used as a diluent for the oxygen before administrating to the patient. Friends जब भी हम किसी पेशेंट को ऑक्सीजन देते हैं तो कभी भी हंड्रेड परसेंट हम नहीं देते, कभी भी हंड्रेड परसेंट नहीं देते। ऑक्सीजन के साथ हमेशा नाइट्रोजन मिलाया जाता है या हीलियम, हीलियम मिलाया जाता है, हीलियम मिलाया जाता है। और बोथ आर इनर्ट गैस जो यहाँ पे मीन्स किस रेशियो में मिलाया जाता है, जनरली जो एनवायरनमेंट में रेशियो होता है उसी रेशियो में मिलाया जाता है, इसलिए एज ए डाइल्यूएंट, डाइल्यूएंट का मतलब उसको डाइल्यूट करने के लिए। इस तरह से फ्रेंड्स इसका आंसर क्या हो गया, इनर्ट गैस हो गया, क्रायोजेनिक में हो गया, डाइल्यूएंट की तरह यूज हो गया। इस तरह से आंसर क्या हो गया हमारा, डी आंसर हो गया, that is our D answer. Okay, शायद समझ में आ गया होगा आप लोगों को। क्रायोजेनिक सर्जरी आप जरूर याद रखना, that is related to nitrogen. Okay, come to the next, that is see friends, which is ideal property of the antacid. Antacid की बात करें फ्रेंड्स, आइडियल प्रॉपर्टी की जब भी बात होती है, आइडियल का मतलब होता है कि जो काम बताया गया हो वही काम करे, बाकी कोई काम ना करे। एंटासिड का काम क्या है, टू न्यूट्रलाइज, टू न्यूट्रलाइज क्या, गैस्ट्रिक एसिड। गैस्ट्रिक एसिड का मतलब गैस्ट्रिक एचसीएल। तो एंटासिड क्या हो गया, उसको सिंपल सा न्यूट्रलाइज करे, बाकी कोई काम ना करें, मीन्स वो एब्जॉर्ब नहीं हो, एब्जॉर्ब नहीं हो, नॉट बी एब्जॉर्बेबल, बिल्कुल सही है। Not interfere with the food, with absorption of food, means समझ में आया, मतलब हमारा जो फूड मटेरियल है स्टमक में, उसके एब्जॉर्प्शन में, उसके एब्जॉर्प्शन में क्या हो, कोई इंटरफेरेंस ना करें। और to not to be laxative और कॉज कॉन्स्टिपेशन, मतलब ना तो वो डायरिया करे ना कोई कॉन्स्टिपेशन करे। पता लगे हमने एसिडिटी तो ख़त्म कर दी लेकिन उसने डायरिया कर दिया, कॉन्स्टिपेशन कर दिया, तो भी प्रॉब्लम है। मतलब ये तीनों की तीनों प्रॉपर्टीज क्या है, है किसके लिए, आइडियल प्रॉपर्टी के लिए। इस तरह से हमारा जो आंसर हो गया that is D answer. Okay, that is D answer. Come to the next friends, देखिएगा which is the systemic absorbable antacid. यदि आपको ये क्लासिफिकेशन याद है, क्लासिफिकेशन देखना, हमने जो क्लासिफिकेशन किया था, क्लासिफिकेशन इसी बेसिस पे किया था कि कौन सा सिस्टेमिक एंटासिड है और नॉन सिस्टेमिक एंटासिड है। उसमें सिस्टेमिक में यदि आपको याद हो तो सोडियम कार्बोनेट ही एकमात्र ऐसा था जो एब्जॉर्ब होता था, सोडियम कार्बोनेट एब्जॉर्ब होता था, इसीलिए ये सिस्टेमिक क्या करता था, सिस्टेमिक एल्केलोसिस करता था। क्लियर, एल्कलोसिस करता था। और इसी की वजह से याद हो तो आपको याद रखना बर्नेट सिंड्रोम होता था। यदि आपको याद नहीं हो तो ये याद रख लेना, बर्नेट सिंड्रोम क्या होता है मैं यहाँ पे बता देता हूँ। सोडियम बाइकार्बोनेट को यदि मैं मिल्क के साथ में, यदि मैं मिल्क के साथ में काफ़ी लॉन्ग ड्यूरेशन के ड्यूरेशन ले लेता हूँ, लॉन्ग ड्यूरेशन ले लेता हूँ तो जो सिम्टम्स आएंगे, जो सिम्टम्स आएंगे वो सिम्टम्स क्या होंगे, हाइपोपैराथायरॉयडिज्म के जैसे होंगे, और वो बर्नेट सिंड्रोम या दूसरा इसका नाम होता है milk alkali syndrome, milk alkali syndrome. Okay, तो इसके बहुत इंपॉर्टेंट है, किसकी बात कर रहे हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट। इस तरह से फ्रेंड्स जो हमारा आंसर हो गया, answer is the A. Okay, बाकी aluminium phosphate, calcium carbonate and magnesium carbonate all are the non systemic. Okay, come to the next, that is see, मीठा सोडा या बेकिंग सोडा किसको बोला जाता है, ये तो सभी को पता होगा, नहीं भी पता है तो मैं बता देता हूँ। यहाँ पे सोडियम बाइकार्बोनेट को मीठा सोडा बोला जाता है या बेकिंग सोडा बोला जाता है। ये हमारा मीठा सोडा जिसको बेकिंग सोडा बोलते हैं। इस तरह से हमारा जो आंसर हो गया answer A. Okay, come to the next, which antacid is avoided in cardiovascular patient? Friends, cardiovascular patient का मतलब एक थोड़ा सा सिंपल कंसेप्ट देखेंगे, ऐसा पेशेंट जिसका ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो। क्लियर? यदि आपको ध्यान हो तो ब्लड प्रेशर पेशेंट या कार्डियोवैस्कुलर पेशेंट को हम क्या करते हैं, नमक NaCl या जो अपन सॉल्ट बोलते हैं, सॉल्ट ज़्यादा देते हैं या कम देते हैं, लेस अमाउंट में देते हैं। ठीक है, लेस अमाउंट में देते हैं। फ्रेंड देखना यहाँ पे जो सोडियम कार्बोनेट है वो सोडियम कार्बोनेट क्या है, एब्जॉर्बेबल है। एब्जॉर्बेबल है तो क्या होगा, यहाँ पे एब्जॉर्ब होगा तो सोडियम अंदर जाएगा, बाइकार्बोनेट अंदर जाएगा, और ये दोनों के दोनों क्या है, इलेक्ट्रोलाइट होंगे। इलेक्ट्रोलाइट क्या करेंगे, इंक्रीज होगा, इंक्रीज होगा तो क्या होगा, इम्बैलेंसिंग होगा। इम्बैलेंसिंग होगा तो फ्रेंड्स ध्यान देना, जैसा कि यहाँ पे NaCl का इंटेक रिस्ट्रिक्टेड है, किस किसकी बात कर रहे थे, बीपी पेशेंट की, जिसमें पेशेंट ब्लड प्रेशर ज़्यादा है। क्लियर? तो इसीलिए सोडियम बाइकार्बोनेट एब्जॉर्बेबल होने की वजह से कार्डियोवैस्कुलर पेशेंट को नहीं दिया जाता। और इसी तरह से दो तीन चीज और चीज़ें हैं यहीं पे याद रख लेना। क्या ऐसा पेशेंट जिसको रीनल प्रॉब्लम हो या रीनल फेलियर हो तो उसको भी ये नहीं दिया जाता, या कोई जो ओल्ड पेशेंट होंगे उनको भी नहीं दिया जाता। इस तरह से क्या हो गया हमारा answer friends, answer is A. Clear? तो बाकी के सारे एब्जॉर्ब नहीं होते, ये सोडियम बाइकार्बोनेट ही एब्जॉर्ब होता है, तो कार्डियोवैस्कुलर पेशेंट में सोडियम बाइकार्बोनेट को हम अवॉइड करते हैं। Okay, come to the next.
Which antacid cause constipation? Constipation problem. See friends ध्यान देना, एंटासिड कॉन्स्टिपेशन नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी करते हैं। यहाँ पे मैं आपको याद कराऊंगा, याद करने के लिए ध्यान देना, जो, अ, अ, कैल्शियम एंड एल्यूमिनियम कंटेनिंग जो एंटासिड होते हैं वो तो क्या करते हैं, कॉन्स्टिपेशन करते हैं। ओके, कॉन्स्टिपेशन करते हैं, क्लियर। और जो मैग्नीशियम कंटेनिंग एंटासिड होते हैं वो क्या करते हैं, वो करते हैं यहाँ पे लैक्सेटिव एक्शन देते हैं, लैक्सेटिव एक्शन करते हैं, मीन्स डायरिया करते हैं, ठीक है। Now calcium और एल्यूमिनियम कंटेनिंग एंटासिड क्या कर रहे हैं, कॉन्स्टिपेशन कर रहे हैं फ्रेंड। और जनरली इसीलिए इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए क्या करते हैं फ्रेंड्स, हम इन दोनों का मिक्स्ड देते हैं, या जिसको अपन बोलते हैं combination antacid preparation. Clear, combination antacid preparation. देखना फ्रेंड्स क्यों देते हैं, एक तो करता है कॉन्स्टिपेशन, दूसरा क्या करता है लैक्सेटिव। इस तरह से दोनों आपस में लड़ते रहेंगे और पेशेंट का फायदा हो जाएगा। और पेशेंट क्या, क्या, क्या होगा, ना तो लैक्सेटिव एक्शन होगा ना कॉन्स्टिपेशन एक्शन होगा। हम अब आते हैं हमारे आंसर पे, जो कॉन्स्टिपेशन करता है फ्रेंड्स, कैल्शियम क्या करेगा, कॉन्स्टिपेशन करेगा ही करेगा। मैग्नीशियम क्या करेगा, लैक्सेटिव मीन्स कॉन्स्टिपेशन नहीं करेगा। सोडियम कंटेनिंग नहीं करेगा, कॉम्बिनेशन एंटासिड भी नहीं करेगा। इस तरह से फ्रेंड्स हमारा जो आंसर हो गया वो क्या हो गया, ए आंसर हो गया calcium containing antacid. Okay, come to the next, which antacid cause laxative action. जैसा कि मैंने बताया था अभी अभी थोड़ा पिछले क्वेश्चन में, तो मैग्नीशियम कंटेनिंग जो, अ, एंटासिड होंगे वो क्या होंगे, लैक्सेटिव एक्शन देगा ही देगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमारा आंसर हो गया B. Clear, come to the next, that is friends universal antidote किसको बोलते हैं। ये कई बार pharmacist exam में क्वेश्चन आया हुआ है। यूनिवर्सल एंटीडोट होता है फ्रेंड्स मैग्नीशियम ऑक्साइड, दूसरा होता है टेनिक एसिड और चौथा होता है activated charcoal. Activated charcoal friends, activated charcoal क्या होता है, जो चारकोल होता है, चारकोल होता है, सपोज ये चारकोल है, इस चारकोल को हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, ध्यान देना, थोड़ा सा समझ लेना, बहुत इजी है। मैं इसको हीट करता हूँ, इसको हीट करता हूँ तो इस चारकोल की जो सरफेस पे क्या होता है, जो गैस या जो भी मटेरियल या जो, अ, होता है वो बाहर निकल जाता है मैं जब इसको हीट देता हूँ। और जो इसकी जो सरफेस है चारकोल की, वो सरफेस क्या हो जाता है, फ्री हो जाती है। फ्री होने से क्या होता है, जो, अ, चारकोल जाएगा बॉडी के अंदर वो क्या करेगा, उस, जो पॉइजन होगा उस पॉइजन को क्या करेगा, अपनी सरफेस पे चिपका लेगा। मतलब क्या करेगा, एडजॉर्प्शन फिनोमिना करा लेगा। क्लियर, एडजॉर्प्शन फिनोमिना करा लेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान देना, बहुत बार क्वेश्चन आया magnesium oxide, tannic acid and charcoal, tannic acid and charcoal, इस तरह से आंसर हमारा जो है that is C answer हो गया, यूनिवर्सल एंटीडोट। बहुत बार क्वेश्चन आया फ्रेंड्स, याद रखिएगा, magnesium oxide, tannic acid and charcoal. Generally कई बार एक्टिवेटेड चारकोल भी बोला जाता है। ओके, नेक्स्ट आता है order of stronger action. Friends देखिएगा जो तीन वर्ड्स हैं, कैथार्टिक, लैक्सेटिव एंड परगेटिव, जो सबसे वीक एक्शन होता है वो तो होता है क्या, लैक्सेटिव। ओके, और उसके बाद में होता है थोड़ा स्ट्रोंग होगा वो होता है परगेटिव। क्लियर, और सबसे स्ट्रोंग होता है वो होता है कैथार्टिक। ओके, तो ये हो गया सबसे स्ट्रोंग। तो फ्रेंड सबसे स्ट्रोंग कैथार्टिक हो गया, तो कैथार्टिक का मतलब सबसे स्ट्रोंग कैथार्टिक ये आ रहा, फिर परगेटिव आ रहा, फिर लैक्सेटिव आ रहा। इस तरह से हमारा आंसर क्या हो गया, बी आंसर हो गया। इस मीन्स बी आंसर हो गया। ये भी कई बार क्वेश्चन आया हुआ, याद रखिएगा। सबसे वीक लैक्सेटिव को बोलते हैं, उसके स्ट्रॉन्ग एक्शन को हम परगेटिव बोलते हैं, उसके स्ट्रॉन्ग एक्शन को हम क्या बोलते हैं, cathartic. Okay, come to the next, Epsom salt किसको बोलते हैं फ्रेंड्स? इप्सम सॉल्ट क्या होता है, मैग्नीशियम सल्फेट होता है फ्रेंड्स, और उसके साथ सेवन वाटर मॉलिक्यूल होता है, उसको हम इप्सम सॉल्ट बोलते हैं। और यहाँ पे magnesium sulphate that is A answer हो गया, that is A answer, magnesium sulphate. Okay, come to the next, that is soap stone क्या होता है? सोप स्टोन या एक नाम और होता है यहाँ पे फ्रेंच चॉक जिसको बोलते हैं, फ्रेंच चॉक। ये किसका नाम होते हैं, दो नाम है, ये होते हैं टैल्क को, जो टैल्क यूज होता है, टैल्क पाउडर होता है बेसिकली। और ये टैल्क पाउडर बेसिकली क्या होता है, free from grittiness, free from grittiness, grittiness friends, free from grittiness का मतलब क्या होता है, जो इसके पार्टिकल्स होते हैं बहुत स्मूथ नेचर के होते हैं। जो अपन टेलकम पाउडर लगाते हैं बॉडी पे कितना स्मूथ होता है, आपने कैरम बोर्ड में भी लगाया होगा, बहुत स्मूथ होता है। तो इसी वजह से क्या होता है, टैल्क को अपन एज ए सॉफ्ट स्टोन बोलते हैं और फ्रेंच चॉक भी बोलते हैं। और इस तरह से हमारा जो आंसर हो गया that is answer A. Okay, Come to the next, talc is used. किस पर्पज से यूज होता है? जैसा कि मैंने बताया था टैल्क क्या होता है, अभी अभी बताया था मैंने आपको। टैल्क क्या होता है, बहुत ज़्यादा स्मूथ होता है, स्मूथ होता है तो वो डस्टिंग पाउडर में यूज होता है, बट ऑब्वियस है डस्टिंग पाउडर में भी यदि मेडिकेटेड की बात करूं तो उसमें जिंक ऑक्साइड भी डाला जाता है, जिसको मेडिकेटेड जिंक ऑक्साइड है, बट ऑब्वियस है लुब्रिकेंट की तरह भी यूज किया जाता है, लुब्रिकेंट टैबलेट वगैरह में भी, टैबलेट प्रोसेसिंग में भी काम में लेता है, फिल्टर मीडियम की तरह भी यूज किया जाता है। फिल्टर मीडियम का मतलब समझना फ्रेंड्स, इस तरह से सपोज हम एक फिल्टर लेते हैं, कॉनिकल ये ले लिया और यहाँ पे हमने फिल्टर पेपर लगा दिया, यहाँ पे फिल्टर पेपर लगा दिया और इस जगह पे हमने क्या किया, यहाँ पे हमने टैल्क बिछा दिया, ठीक है, और टैल, टैल्क बिछा दिया तो क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे हम फिल्टर करते हैं तो यहाँ पे जो फिल्टर होगा, because ये इनर्ट है, टैल्क क्या होता है, इनर्ट होता है, किसी के साथ नहीं देता, और यहाँ पे क्या होगा, बहुत स्मूथ पार्टिकल है, फाइन पार्टिकल है, तो यह बहुत पैकिंग, बहुत अच्छे से पैकिंग हो जाती है, इसलिए जो भी इम्प्योरिटी है वो ऊपर ही रह जाता है और जो नीचे जो हमें जो फिल्ट्रेट मिला वो हमें जनरली प्योर फॉर्म में मिल जाता है। इस तरह से फिल्टर फिल्टरिंग मीडियम की तरह भी यूज किया जाता है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमारा जो आंसर हो गया डी आंसर हो गया, that is all of the means dusting powder में भी यूज किया जाता है, लुब्रिकेंट भी यूज किया जाता है और फिल्टर मीडिया की तरह। Clear. Come to the next, that is twenty fourth question, which is not protective. Protective का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, ये हमारी स्किन हो गया, टॉपिकल एजेंट के तौर पे प्रोटेक्टिव होता है। सपोज यहाँ पे किसी पर्सन के घाव हो गया, प्रोटेक्टिव का मतलब समझना, इस घाव को हम प्रोटेक्ट करते हैं, बैंडेज लगाते हैं तो प्रोटेक्ट हो गया, कोई क्रीम लगाते हैं तो प्रोटेक्ट हो गया। क्यों? क्योंकि बाहर का एनवायरनमेंट से यहाँ पे एनवायरनमेंट से यहाँ पे ना तो मुझे पेशेंट की को क्या करना है, डस्ट पार्टिकल देना है, ना तो यहाँ पे डस्ट पार्टिकल आने चाहिए, ना यहाँ पे क्या दूसरे पार्टिकल्स आने चाहिए, ना माइक्रो ऑर्गेनिज्म का आना चाहिए, ना यहाँ पे सनलाइट आनी चाहिए। इन सभी की वजह से जो प्रॉब्लम होगी वो क्या नहीं होनी चाहिए, इसको हम प्रोटेक्टिव बोलते हैं। मीन्स एनवायरमेंट, इनको बोलते हैं एनवायरमेंटल स्टिमुली, जैसे जो प्रोटेक्ट कर देते हैं उसको हम प्रोटेक्टिव बोलते हैं। आपने नाम सुना होगा कैलामाइन लोशन का यूज होता है, टाइटेनियम डाइऑक्साइड वो किस में यूज होता है आपको याद होगा, सनस्क्रीन लोशन में यूज होता है। सनस्क्रीन लोशन या क्रीम में जो यूज होता है that is titanium dioxide. Silicone polymer again used as a protective की तरह यूज होता है एक तो, और दूसरा एक यूज होता है इसको एज ए एंटासिड प्रिपरेशन में, कौन सी वाली, कॉम्बिनेशन वाली, कॉम्बिनेशन वाली एंटासिड प्रिपरेशन में भी इसको यूज किया जाता है। सिलिकॉन पॉलीमर, सिलिकॉन पॉलीमर क्या होता है, डाईमेथिकोन, साइमेथिकोन इसके एग्जाम्पल हैं, तो ये भी एज ए प्रोटेक्टिव यूज होता है। इस तरह से friends magnesium sulphate, magnesium sulphate as a protective use नहीं होता, ये आता है सेलाइन कैथार्टिक का पार्ट है। तो इस तरह से हमारा जो आंसर हो गया दैट इज डी, ये हमारा आंसर हो गया डी। ये क्या है, मैग्नीशियम सल्फेट, इप्सम सॉल्ट बोलते हैं, जो सेलाइन कैथार्टिक के तौर पे यूज होता है। ओके, नेक्स्ट है friends, which is the mechanism of action of antimicrobials. Friends antimicrobial हम किस क्या किसको बोलते हैं, माइक्रोब्स होता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म किसको बोलते हैं, जिसकी साइज टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर की होगी, हम उसको माइक्रो माइक्रोब्स बोलते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म बोलते हैं। इसमें वायरस की बात कहूँगा, इसमें बैक्टीरिया की बात कहूँगा, इसमें फंगस की बात करूँगा, ये सारे के सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं। क्लियर, उनके अगेंस्ट काम करने वाले को हम antimicrobial बोलते हैं। फ्रेंड्स इसको देखना फ्रेंड्स, सपोज ये हमारे क्या हो गया, ये हमारा हो गया सपोज माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ये बैक्टीरिया सेल है। क्लियर, बैक्टीरिया सेल है, तो बैक्टीरिया सेल में क्या होगा, जितने भी ये सेल ऑर्गेनेल्स हैं, इन सेल ऑर्गेनेल्स को डिस्ट्रॉय करना है, तो जो एंटी माइक्रोबियल्स होते हैं वो एंटी माइक्रोबियल्स क्या होते हैं, या तो ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है या जो ये है इसको डिस्टर्ब कर दे, इसका वो कैसे करते हैं, या तो इसका ऑक्सीडेशन करते हैं, या जो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है लाइपोप्रोटीन की होती है तो इसका प्रोटीन का क्या कर देते हैं, प्रोटीन का क्या कर देते हैं, प्रेसिपिटेशन कर देते हैं, प्रेसिपिटेशन कर दिया। या इसका क्या करते हैं, जो भी इसके जो बायोमॉलिक्यूल्स हैं बाकी के, उन बायोमॉलिक्यूल्स का क्या करते हैं, या हेलोजिनेशन कर दें। हेलोजिनेशन में का एग्जांपल के लिए मैं आपको बोलूँगा पोविडोन आयोडीन होता है, वो आयोडीनेशन करता है, that is the type of halogenation. इस तरह से फ्रेंड्स ऑक्सीडेशन कर रहा है, प्रोटीन प्रेसिपिटेशन कर रहा है, हेलोजिनेशन कर रहा है, इसका मतलब इसका आंसर क्या हो गया, ये हो गया हमारा डी आंसर हो गया। इस तरह से हमारा डी आंसर हो गया। Okay friends, thank you for watching. आपको यदि अच्छा लगा, इसमें कुछ कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा, और नेक्स्ट कुछ क्वेश्चंस लेके मैं फिर हाजिर होऊंगा आपके साथ। Thank you, thank you once again.